अमेरिका की सबसे बड़ी अधालत में डॉनल्ड टरंप की जीत ये मामला 6 जनवरी 2021 को वाशिंटन में इन दंगों से जुड़ा है टरंप पर आरोप है कि चुनाव में जो बाइडन के जीतने पर उन्होंने अपने समर्थकों को कैपिटल पर हमला करने के लिए उकसाया सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि उस रोज पूर वराष्ट्रपती टरंप के कही शब्द और सोशल मीडिया पर पोस्ट किया कॉंटेंट उनके आधिकारी कामकाज का हिस्सा था और इससे उन्हें मुकदमा चलने से छूट मिल जाती है मगर निजी तोर पर किये गए और किसी भी अनाधिकारी काम के लिए टरंप पर अभी भी आपराधिक मुकदमा चल सकता है अब निचली अदालत के जज को तै करना है कि टरंप के किस व्यवहार पर मुकदमा चल सकता है किस पर नहीं हालांकि इस मुकदमे की सुनवाई अभी रुकी हुई है अपने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म पर ट्रम्प ने अदालत के फैसले पर खुशी जटाई उन्होंने लिखा हमारे समविधान और लोकतंतर की बड़ी जीत हुई है अमेरी की होने पर मुझे गर्व है लेकिन वाइट हाउस में राष्टपती बाइडन के तेवर अलग थे अध्या फॉन्टाइब शचाइश प्राइडन के तेवर अलग थे सुप्रीम कोड के नौ में से छे जजों ने टरंप के पक्ष में फैसला सुनाया यह एतिहासिक फैसला भविश्य के राष्टपतियों से जुड़े मामलों के लिए भी नजीर बन गया है डानल्ड टरंप को पूरा यकीन है कि अब अपने प्रचार अभ्यान के दौरान उन्हें और किसी मुकदमे का सामना नहीं करना पड़ेगा हाला कि उन्हें सभी मामलों से रहत नहीं मिली है